तो किस्से हो मेरे भारतियों? आज हम एक English word, Premise, के बारे में जानेंगे हिंदी में Premise, P-R-E, M-I-S, Premise P-R-E, M-I-S, Premise देखो, Premise मतलब होता है कि जर, ठीक है? और फिर कोई भी चीज का मेन मुद्दा, ठीक है? तो उसको आप Premise कहा सकते हो अगर मैं आपको एक एक जामपल दू, आप घर भाग रहे हो, जल्दी जल्दी ठीक है? पर क्यों भाग रहे हो? मेन मुद्दा क्या है? और फिर मेन कारण क्या है? क्योंकि बारे इशारा है ठीक है? तो उसको आप Premise कह सकते हो एक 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 जामपल देख लेते हैं जिससाब को और भी अच्छे समझ में आ जाएगा देख गेम को इस आधार पे जीता गया है कि जो हम टीम है वो आउट अफ दे बाउंड है मतलब इस मुद्दे पे जीता गया है और इस मेन कारण के वज़े से जीता गया है कि कि टीम जो है आउट अफ दे बाउंड है आई होब आपको पूरा वीडियो अच्छे जी समझ में आया होगा आपको एक चोटा सा टीप है आपका इंगलिश को और भी बहतर बनाने के लिए जो कि है आप बुक्स परना शुरू कर दो आज से ही तो मैंने डिस्क्रिप्शन में से टॉफ पाई बुक्स दी हुए है जो कि आपको इंगलिश लेंड करने में और समझने में बहुत करेगा तो जाके लिंक से जाके पर्चेस करो डिलिवरी लोग बुक का और परना स्टार्ट करतो जैको ऐसे बहुत लोग है जिनका इंगलिश ट्रिमेंडर्सली इंप्रूव हुआ है आफर रीडिंग बुक्स एंड अगर आप इंगलिश लर्निंग में से हो तो आप हमारे जो फेजबुक ग्रूप है उसमें जॉइन हो सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में है अनुस ग्रूप में ऐसे चीज़े शेयर होती है जो कि सेल्फ ग्रोथ रिलिटेड है जो कि आपको हेल्प करेंगे कुछ अच्छा अचीव करने में आपके लाइफ में असके लिए टाड अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए